जेम्स सुडॉर्ट के टापू पर खुश था, लेकिन उसे अब भी बहुत कुछ सीखना बाकी था तुम एक स्पेशल मिक्स ट्राफिक एंजिन हो, मोटे साहब ने कहा तुम मासानी से दिब्बे और मालकाडियां दोनों खीच सकते हो, लेकिन तुम्हें अपने गल्तियों से सीखना होगा जेम्स जानता था कि मोटे साहब किस गल्ती के बारे में बात कर रहे थे पहले ही दिन हुए दुरघटनी का शिकार, जेम्स वो गल्ती भूला नहीं था डिब्बूं का ध्यान रखना जेम्स, एडवर्ड ने कहा, उन्हें धड़पड बिल्कुल पसंद नहीं स्टेशन पर जेम्स की प्रशंसा करने बहुत लोग इकठा होए वा, क्या शानदार इंजिन हुम है, उसने सोचा और जेम्स ने अचानक भाब छोड़ा मोते सहाब की जगमगाती नई डोपी पर पानी का बौचार गेर गया फिर गार की सीटी बजी, और जेम्स को लगा कि उन्हें अब निकलना चाहिए चलो भी, चलो, उसने एडवर्ड को बोला, धक्का मत दो एडवर्ड ने कहा, डिब्बे भी परिशान हुए, धीरे से, धीरे से, इतना जल्दी मत जाओ लेकिन जेम्स ने बात नहीं मानी जब वो अगले स्टेशन पहुंचे, तो दो डिब्बे प्लाटफॉर्म के आगे चले गए और जेम्स को थोड़ा पीछे जाना पड़ा, ताकि यात्रीगंड ट्रेन से नीचे उतर सके मोटे साहाब की टोपे के बारे में किसी को पता नहीं चला, और जेम्स को थोड़ी राहत मिली अगले स्टेशन पर थॉम्स और उसके दो डिब्बे उनका इंतजार कर रहे थे कैसे हो जेम्स? बोला थॉम्स, अब ठीक मैसुस कर रहे हो? हाँ, बिलकुल ओ, वो रही गाइट की सीटी, चलता हूँ, मोटे साहाब मेरे बिना ये ब्रांच लाइन नहीं चला पाएंगे ये बोलते हुए थॉम्स निकल गया थोड़ी रेर बाद, एडवर्ड और जेम्स उस खेत के पास पहुंचे जहां जेम्स की दुरगट ना हुई थी बाट की मरमख की गई थी, और गाएं फिर से घांस चर रहे थे उन्होंने सफर खत्म किया और थोड़ी देर आराम करने के बाद घर के लिए निकल पड़े जेम्स अब भी सोच रहा था कि मोटे साहब उनकी खराब हुई टोपी के बारे में क्या कहेंगे अगली सुबह, मोटे साहब ने जेम्स को बहुत कुछ सुनाया अगर तुम ऐसा बरताफ करते रहोगे तो तुम्हारा लाल रंग नीले में बतल देंगे, समझे? जेम्स को ये बात बिलकुल पसंद नहीं आई घुसे में डिब्बों को प्लाटफॉर्म पर एकठा करते वक्त, उसने उनके साथ बहुत ही बूरी तरह से व्यवहार किया चुप रहो, फुस्फुसाओं मत वो चिलाया, गौडन को खुद के डिब्बे कभी कठा नहीं करने पड़ते और वो बाकियों की तरह नीला भी है इस बात जेम्स की प्रशंसा करने कोई नहीं आया और वो इस बात से और घुसा हो गया मैं उन्हें दिखाऊंगा, उसने सोचा, सबको लगता है कि गौडन ही एक्सप्रेस ट्रेन कीट सकता है जल्दी, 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 जेम्स चिलाया तुम बहुत तेज जा रहे हो, तुम बहुत तेज जा रहे हो, डिब्बो ने कहा लेकिन जेम्स हसते हुए और तेजी से गया फिर डिब्बो ने धमकी दी हम रुकेंगे, हम रुकेंगे और वो रुक गये क्या हुआ? जेम्स ने ड्राइवर से पूछा ब्रेक लगे हुए हैं लगता है कि पाइप में लीकेज है तुम्हारी इतनी भागदौड के बाद ये तो होना ही था कैसे ठीक करेंगे इसे? गार्ड ने पूछा एक अकबार का कागज और चमड़ी के फीते के साथ ड्राइवर ने जवाब दिया लेकिन ये जूते का फीता मिलेगा कहा? गार्ड ने पूछा यात्रियों से पूछ कर देखें ड्राइवर ने कहा सर जी अपके जूते चमड़ी के है गार्ड ने ढंके कपड़े पहने हुए एक सेट से कहा क्या हमें से ले ले? जी नहीं सेट ने कहा जी फिर गार्ड बोला ट्रेन यहीं के यहीं बंद रहे जाएगी यात्रियों ने बड़ा हल्ला किया सब ने कहा कि रेलवे बेकार है फिर सेट पर मुड़कर उसे भी बेकार बुलाया सब लोग बहुत घुस्से में थे अंत में सेट ने अपने फिते दे ही दिये जैवर ने अखवार से पाइप को लपेटा और कस के बांधा और आखिर कार जेम्स ट्रेन को लेके फिर से चलने लगा जेम्स ने अपना सबक सीख लिया था और ये गलती वो फिर से कभी नहीं दोहराता